मनुष्य जाति के लिए वरदान है ये वनस्पति, गलती से भी कहीं पर मिल जाए तो मत छोड़ना। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का हमारे चैनल में। और जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि हम हर दिन आपसे नई नई जानकारियाँ शेयर करने का प्रयास करते हैं। तो इस जानकारी के क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हम आपसे ना एक ऐसे वनस्पति के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका नाम है पुनर्नवा। पुनर्नवा का मतलब होता है दोस्तों वापस से फिर से ना नया हो जाना। ऐसा कहा जाता है कि इसका सेवन करने से मनुष्य जाति के लिए मतलब कि आप कह सकते हैं ना, यह उम्र के पड़ाव को रोकता है, यानी कि जल्दी बुढ़ापा आने नहीं देता है, इसलिए इसका नाम है पुनर्नवा। अगर आपने इसको पहचान लिया है, आपके खेतों के आसपास है, आप जो है किसान हैं, आपके खेतों के मेड़ों पर मिल जाता है, तो आप कमेंट के ज़रिए हमसे बता सकते हैं। साथ साथ दोस्तों आप इस वीडियो को अपने देश भारत में किस राज्य से देख रहे हैं, आपके गांव का नाम क्या है, ये भी आप हमसे कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं। तो अगर आपने इस वनस्पति को पहचान लिया है ना, तो आप इसका नाम ज़रूर बताएं। इस वनस्पति का नाम है दोस्तों पुनर्नवा। इसको साठी कहते हैं, साठ कहते हैं, गधा पूर्णा भी कहते हैं। कई जगहों पर इसको पत्थर पत्थरी भांजी भी कहते हैं, क्योंकि यह पत्थरी को गलाने का काम करता है। यह एक बहुत ही आम सा पौधा होता है, लेकिन इसके गुण किसी चमत्कार से कम नहीं होते हैं। अक्सर आपने इसको कहीं ना कहीं तो ज़रूर देखा होगा। दोस्तों ये जो होता है ना, ये तीन तरह का होता है। एक होता है सफ़ेद फूल वाला, दूसरा होता है गुलाबी फूल वाला, तीसरा होता है लाल फूल वाला। तो आप इस वीडियो में जो देख रहे हैं ना, यह है दोस्तों लाल फूल वाला पुनर्नवा। इसके कुछ इतने सारे फायदे हैं कि आप जान करके हैरान रह जाएंगे। इसके पत्तों को आप देखिए, इसके पत्ते जो होते हैं ना, बहुत ही छोटे-छोटे होते हैं। कई बार इसके पत्ते बड़े-बड़े भी मिल जाते हैं। इसके तने का रंग जामुनी होता है। आयुर्वेद में इसके पत्ते, इसके फूल, इसके जड़ का इस्तेमाल अत्यधिक मात्रा में होता है। अगर आपको ये जानकारी ज़रा सा ही पसंद आ रही है तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। आपका एक लाइक करना हमारी मेहनत को सफल बनाता है। दोस्तों इस वनस्पति की सहायता से आप जो है कमजोरी को दूर कर सकते हैं, गुर्दे में पत्थर या उसको भी बाहर निकाल सकते हैं, आंखों में दर्द होता हो, आंखों में पानी आता हो, आंखों में खुजली होता हो, उसको ठीक कर सकते हैं। अगर बार बार शरीर में कफ जम जाता है और दमा की समस्या होती है, उसको ठीक कर सकते हैं। गठिया हो, साइटिका हो, जोड़ों का दर्द हो, घुटनों का दर्द हो, उसको ठीक कर सकते हैं। मूत्र संबंधित कोई भी रोग हो तो आप उसको ठीक कर सकते हैं। तो सही से जानकारी प्राप्त करने के लिए आप इस वीडियो को पूरी तरह से ज़रूर देखें ताकि आप अच्छे से समझ पाएँ। सबसे पहला इसका प्रयोग आता है दोस्तों, वह प्रयोग है पीलिया में। पीलिया रोग जब हो जाता है ना, तो शरीर जो है पूरा तरह से पीला हो जाता है। तो इसका काढ़ा बना करके इसके पत्तों को आप जो है तोड़ें। इसके पत्तों को तोड़ने के बाद पानी के अंदर इसको डालें। एक गिलास पानी में आप जो है ना दो चार दस पत्ते इसको और तोड़ करके पानी में डालें, उबालें। इसे काढ़ा बना करके सेवन करते हैं तो पीलिया में बहुत जल्दी फ़ायदा मिलता है। या फिर इसका पंचांग आपको किसी भी पंसारी के दुकान पर मिल जाएगा, या फिर आप इसका पंचांग घर पर ही बना सकते हैं। इसको शहद में मिला करके लेते हैं तो इससे भी पीलिया में बहुत जल्दी आराम मिल जाता है।
अगला फायदा है दोस्तों गठिया में, जितने भी लोग हैं जिनको बार बार ज्वाइंट पेन की समस्या होती हो, घुटना दर्द करता हो, तो इसका काढ़ा बना करके पीते हैं तो गठिया में बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है। या फिर अरंडी के तेल में पुनर्नवा के पंचांग को डाल करके अच्छे से पका करके इसको ठंडा करके छान करके जहाँ पर भी दर्द हो मालिश करते हैं तो बहुत जल्दी आराम मिलता है। मूत्र संबंधित रोग हो, यानी कि बार बार पेशाब आने की समस्या हो, दोस्तों कई बार क्या होता है ना, पेशाब संबंधित जो रोग होते हैं ना, वो सफाई ना करने की वजह से होते हैं। यानी कि जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको जो पेशाब लगेगा ना, दुगनी तेज़ी से लगेगा, तो आपके शरीर में जितने भी कचरा होंगे उसकी भी साफ सफाई हो जाएगी और पेशाब जो है ना बहुत जल्दी से आएगा, जिससे क्या होगा और गुर्दे में बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा कई बार क्या होता है ना, पेशाब करते समय जलन होता है तो उससे भी आपको निजात दिलाने में काम करेगा। अगर कफ जम गया हो, दमा हो गया हो, तो इसके जड़ का चूर्ण बना करके दो से तीन ग्राम शहद के मात्रा में मिला करके चाटने से ना जो है दमा हो और कफ की समस्या हो, आराम मिलता है। तो इसके जड़ को आप निकालें, छाँव में सुखाएं, इसका चूर्ण बना लें, तो आप इसका इस्तेमाल करें। आँखों में पानी आता हो, दुखता हो, खुजली की समस्या हो, तो इसके जो जड़ होते हैं ना, इसको घिस करके शहद के साथ मिला करके आँखों में अगर अंजन करते हैं, लगाते हैं, तो आँखों से जितने भी रोग हैं ना बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं। अगर किसी को मान लीजिए गुर्दे में पत्थरी की समस्या हो तो इसे काढ़ा बना करके पीते हैं ना, या फिर पत्तियों की सब्जी बना करके खाते हैं, तो इससे भी और जो है ना पत्थरी जो है बाहर निकल जाती है। इसके जड़ का चूर्ण गाय के दूध के साथ सेवन करते हैं दो ग्राम की मात्रा में, तो यह शरीर को बूढ़ा होने नहीं देता है, साथ ही साथ कमजोरी को दूर करता है। तो आप जो इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। यह बहुत ही शानदार सा पौधा होता है जो कि आपको हर जगह पर ईजिली आसानी से मिल जाता है। तो आज के इस वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करते हैं। अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करते हुए हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। नमस्कार दोस्तों।